नमस्कार बक्सर टॉप नियूज में आपका स्वागत है। लेकिन दावों की सही हकीकत क्या है इसे देखने के लिए बक्सर टॉप नियूज लगतार लोगों से बाचित कर रहा है। समपात डॉटर सशांग शेखर लगतार आपके बीच अलग-अलग नेताओं के इंट्रव्यू लेकर आ रहे हैं। चलते हैं स्टूडियो में और देखते हैं रग्रशांग शेखर और राजनीतिक हस्ती की बाचित। नमस्कार मैं डॉक्टर सशांग शेखर टॉप नियमित काजगरम बात विबात के तहत आज फिर अपने स्टूडियो में एक नए महमान को लेकर आ हैं। ये दलित, सोसित और फीडितों की आवाज बनकर जिले में लागातार पिछले 20 वर्सों से संघर्स कर रहे हैं। ये भंगियों के मैलाड होने के खिलाब भी अपनी आवाज बुलंद करके और जिले को में एक नई करांती का संचार किये थे। और ऐसे में विधान सभाचुनाओं का आगाज हो चुका है, सारे दल के निता प्रत्यासी अपने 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 अलाके में घूम रहे हैं। और हमारे अलाके में इस सुरक्षित अलाका है राजपूर का, जहां से सुबे के परिवहन मंत्री चुनाओं मैदान में आज तीसरी पर भागी जमाएंगे। चुकि अलाका सुरक्षित है और सुरक्षित वर्क सहीं वहां के इंडेट दिये जाएंगे। और ये भी खुद वो अपने लिए चुनाओं मैदान में ताल ठोकने का दावा कर रहे हैं। आज हम इनसे जानना चाहेंगे कि बकसर जीले में का और आजपूर एलाका जहां कर भी दलित राजपूर के तहत उनका आरक रिजेरसन दिया गया। तो कितने विकास दलितों का हुआ है या दलित संबर्ख से आने वाले मंत्री का हुआ है या सवनों की कितने सड के पूल पुलिया बन पाए हैं या सवन कितने इस एंडिया सरकार के कारें से लभाइन ठोग हैं। आई इंसेन की जाने के विबाकरा है। संतोज जी आपका मेरे सुडियो स्वागत आपको भी आपके पूरे परिवार के तरफ से टॉप नुच को मेरा संतोज भारती के तरफ से स्वागत है आप से होका बहुत-बहुत धन्यवाद कि आपने समय दिया आपको लिए बहुत धन्यवाद इसके लिए कुछ मेरे बेवाग सवाल हैं आप जानते हैं कि बिधान सभा का चुना की घुसरा हो गई है और लगातार पार्टी दल के लोग अपने इंपिनलेक के काम करते हैं ऐसे बकसर जीले पर आपकी खास पकड़ रही है राजपूर अलाका सुरक्षित अलाका माना जाता है और उस में भी हमारे जो नुमाइंदे हैं स्टक्षी दरिया से जंदा दल्यू के प्रत्यासी रहे हैं और सुबे के परिवहन मंत्री क्या सिनेरियों है इस बार उनके चुनाओं में और कितने विकास के पैमाने वहां ताय किये गए देखिए मैं राजपूर विधान सभा के 40 प्रत्यासी बूत में घुम चुका हूं मैं कहीं भी जा रहा हूं तो जितना दावा कर रहे हैं यह संतोषक माने राजी कि मैं यह किया यह किया यह किया मैं जमीन पे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है हां इधर करिब करिब 15-20 दिनों में एक ट्रेंड चला है उध़ाटन कर करने का सिलेमी नस करने का यह दिखावा है जिस रोड में किसा में धावे के साथ गरें जिस रोड का उद्गाटन कर रहे हैं उस रोड में तक सवाल आपको राजपूर का तो राजपूर के मैं 20 से 25 गाउव ऐसा गिना हूँगा जहां पैदल भी नहीं चल सकते हैं मैं एक गाउव का उधारम जेना चाहता हूँ मनोहर पुर गाउव है जो हमारे ब्रांभन बहुल मतलग की लोगों का संक्या है वहां दलित भी है लोग अत्ति पिशा की लोग है लेकिन वहां दस साल ये विदायक रहे पांच साल बिदायक पांच सल मंत्री वहां एक पुल न पाया है अफने ये कहा कि कोई नेता अलाके के वोटरों से नफरत नहीं करता है विकास का अपने पर मैना हो सकता है अब आपसे इभी जैना चाहते हैं कि कभी संद्स कुमार निराला कभी फर्स पर हाँ करते थे और उन्हें गाउव गिराउव और कभी मोड़ साइकल पर च कि यहां से दलित वर्ग के ही लोग लड़ेंगे उनका यही सपना था कि जब मेरा परत्यासी होगा मेरा जब उमिद्वार होगा तो हमारे समाज की लोगों का भीकास होगा लेकिन साइद बाबा शापका शपना यहां अधूरा नहीं पूरा टूटते हुए दिखाई दे रहा है ऐसे लोगों के खारण जैसे संतोष कुमार निराला जी इन्होंने दलित वर्ग होने के नातर दलित पर चुना जीता लेकिन अपने भाईयों को ध्यान नहीं दिया अर्थाथ दलितों को ध्यान नहीं दिया अर्थाथ बाबा साहब का जो मिशन था बाबा साब को शपना हैं और अपने आपको ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं यह संपती ज़रूर पढ़ा दिया आपको उंकल पेपर में देखे थे को एक दो पेपर में कि इनके संपती एक सो तेइस पता ही है सायद आज बाबा शाहब होते तो उनका आत्मा कापता कि मैं क्यों ऐसा शंविधान में लागू कर दिया इस अस्थान को कि मेरे ही दलित के लोग मेरे ही लोगों को सोशड करें जैसे माली जे राम बिलास पाशवान जी है वो दलित तो कहते हैं अपने है जालिकन अपना खंदान अपना जानते हैं अपना संपती बनाना जानते हैं दलित कर नाम पर ये कलंक है क्या लग रहा आपको कि अगर आपके साथ दल्टों के नहीं विकास नहीं किया तो क्या और आप मैंने यह बता रहे हैं कि दल्ट का विकास नहीं हुआ सवर्ण खुद ही बोल रहे हैं कि हम उपक्षीत हुए इनके राज में तो क्या लगता किसका विकास हुआ इनका अपना विकास हुआ है ये सिर्फ एश्व आराम में रहे हैं ये पटना में ऐसी में रहते हैं और पटना से जब आते हैं तो सरकीठ आउस में रहते हैं और अपने आवास में रहते हैं ये तो कभी छेत्म नहीं मैं दावे के साथ कहता हूं कि ये सिर्फ बता दे कि तीन कि आप तो लागातार यह बात करें कि अपना उन्हों भिकास किया कभी अर्स पहुआ करते थे अब बड़े लोग के साथ उनका उड़ना पेटना हुआ है तो क्या लगता है कि संतुष निल्ला आम जन्मानस के बीच कितनी प्रैट बना है और इस वार के चुनाओं में क्या है त्रिक लगाएंगो देखे संतोस्क में निल्ला जी सिर्फ 5-6 उनके साथ जो लोग दलाल है जो ठीकेदार टाइप के हैं जिनको इन्होंने ठीका दिया है वही लोग है चुनाओं जितने के कहां बात करें पत्रकार साहब जमानत जब्त हो जाएगी दलित के बंसद जो बा त्था जितनाओं के लोग करें यह रिल्तिक नकमा निकला। बात के है कि सवरमण के लोग करें हैं या व्यक्तिक मैंनी कला। अर्थाथ जब पूरी अच्छेतर लोग कर रहें किया कोई काम नहीं कर रहें कोई क्ना नहीं कि यह तो यह हो गया है सिर्फ उध़ाटन चुना जहां एक व्यक्ति घोषडा कर दिये, मैं गय था आपको एक राजपूर गाव में, अम्बेतकर साहब काया है और हमारे रविधास बाबा के मंदिर है, वहां के रविधास बाबा के मंदिर में इन्हों ने कहा था कि मैं इसमें टाइल से लगवा दूंगा, वहां के जब पु आपके सवाल कह रहा है आप रोड के सवाल चलिये, यहां ते इटाडी से चलते लिए आपको मैं मता रहा हूं राजपूर के तरफ कही रोड नाम कोई चीजे नहीं है, रोड है लेकि चलने नाइक नहीं है, यह जूट मुट के रोज-रोज कहते हैं कि मैं या उदगाटन कर सब्सक्राइएब चलने राजपूरेंगे भड़न. अगर आप रर्पोर्ट देख लेजिए भारह सरकार करें neighbors सब्सक्राइब अधिक अखराण के मामला में अगे है अत्यचार के मामला में आगे है लूट के मामला में आगे है दकईती के मामला में आगे है और मेरे सरकार में जो आप का रहा है हाँ निस्ते तोर से कुछ होता था इसमें कई दो मत नहीं है लेकिन इनके से कम होता था और पत्रकार भाई लोग जो लिखते थे लाल-ला मैं न努न रहे भी और हमारे दर्जन मन मंतर्य में पाध्मी साहब हमारे तो sixdream the 3 あग्ड़ मंतर मैं व्लेग्वान स्वाब अदोने इतना पोरा का रुपिया दिया, वहीं पैसा आज तक चल रहा था, ये क्या किया है एक काम नहीं किया है ये कर रहें बिजुली, पूरे हिंदुस्तान में सबसे मांगा बिजुली अगर कई है तो बिहार में है, बता दे मुख मंत्रीजी क्यों है मांगा, आपको पारे बिजुली हम दे दिये आपको है रोड दे दिये प्रदान मंतिर सड़क यूजना किसका है यूपीटू का यूजना है और वही रग्मज में पैसा दिये थे और फिरी दिये थे पहले पैसा आता था तो 75% भारत सरकार और 25% भारत सरकार और जब हमारी सरकार जब पांच का पारत 스ー दिये दिये पैसे के भारत सब्सक्राद साथा और जिले की तल्क सवाल है जिले में लंबे समय तक जिले के निवासी और बिहार में पुलिस दल की तो बहुत बड़ी बात कहते हैं कि बहुत बहुता से रुपियाय और बेहार की स्वणके हैं अफी की सरकार की दिन थी चलिए मैं आप precisa और जीले की तलक सवाल है कि जिले में लंबे समय तक जिले के निवासी और बिहार में पुलिस के सबसे बड़े बिरुक्रेट्स के पदपर से वियरेस लेकर समाज सेवा के छेतर में कदम रखने कर फिर जनता दिलियू का दामन थाम लिया क्या लगता है कि उनकी क्या मंचा है पूरे ये चुलाओं में और क्या चाहते हैं और किसलिए ये समाज सेवा का दामन थामें तेखिए पहले तो हमारे विभावक हैं उनको मेरा पढ़नाम समाज सेवा करना कोई बुरी बात नहीं है बाबास आपने स्वमिधान में क्या कहा लड़ सकता है उसके लिए कोई क्यों सकता नहीं है आप चाहते हैं कि मैं चुनाओं लड़ू भारत में आजाद मुर्व में तो आप उसके हकदार है उमर उसका है 18-22 का वो आप तो हमारे डिजिशाव लड़ने लड़े चुनाओं अब किस पार्टी से लड़े वो तो उन मिलेगा बकसर पहले आप लोग हला किये तकि बकसर लड़ेंगे आला कि वो अभी कहीं नहीं कहें कि कहां चुनाओं मैं लड़ूंगा लेकिन आप लोग पत्रगार लोग वैसे गाउंगोई में चर्चा हो जाता है कि भाई अमुक व्यक्ति चुनाओं लड़ना चाहते है तो चर्चा है जहां से लड़े लकिन लड़े लेकिन इतिहास भी रहा है जो करेकरता जोला लेकर दोड़ता है जो मुट सेकल पर दोड़ता है जनता उसी को चाहती है जनता उसी को चाहती है हमारे तीन-चार लोग चुनाओं लड़के प्रणाम भी देख लिए है तो आप आपने देखा दलित समाज से आने वाले राजत के जाबाद सीपाही स्वंतोस भारती ने कहा कि राजपूर एलाके में दलितों के वोट को लेकर उन्होंने सत्ता में तो पहुझ गये ना दलित का विकास हुआ और नहीं वहां के स्वंध मदताओं को भी अपना बना पाए वि जनता का कम अपना विकास खुब किया और इन्हों नहीं कहा कि अगर अपना विकास कर लिया है तो बाबा साहथ के सपनों को तार-तार कर दिया है अब देखना दिल चस्प होगा कि आने वाले चुनाओं में जनता किसी अपना वोट दे कर और उट किस करोड बेटता है इसके लिए मैं डॉक्टर ससंक